Hello friends, today is twenty first June, International Yoga Day. 2021 में सातवां अंतर्राष्ट्रीय yoga दिवस मनाया जा रहा है। पहला yogaday 2015 में मनाया गया था। यूएन के उनसठवें सत्र के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा yoga दिवस मनाने का प्रस्ताव पेश किया गया था। साथ ही yoga की अगर हम बात करें तो इसकी उत्पत्ति, शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द से होती है, जिसका अर्थ होता है शरीर और चेतना का एकजुट हो जाना। शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक एकजुटता का ही नाम जो है वह योग है। Yoga is not just about stretching or touching your toe, it's also about letting your mind and soul resonate and the strengthen. So yoga मतलब शरीर और मन दोनों का ही मजबूत होना। 2021 की yogaday की थीम है yoga for wellbeing, recognize its universal appeal on 11 December 2014। और 21 जून ही क्यों आखिर चुना गया yoga दिवस के लिए? Because of northern hemisphere, उत्तरी गोलार्ध में सर्वाधिक बड़ा दिन होता है, longest day of northern, northern hemisphere, उत्तरी गोलार्ध का सबसे अधिक बड़ा दिन होता है, सबसे छोटी रात यहाँ होती है। भारतीय संस्कृति और परंपरा के अनुसार ग्रीष्म संक्रांति के बाद जो सूर्य है वह दक्षिणायन होने लगता है, जिसके बाद 21 जून वर्ष का सबसे बड़ा दिन माना जाता है और इस परिघटना को हम समर सोलस्टाइस के नाम से जानते हैं, एक उत्तरी आयनांत परिघटना। आइए जानते हैं कि ज्योग्राफी में जब आप इस घटना को पढ़ते हैं तो क्या कॉन्सेप्ट सामने आते हैं। सो समर सोलास्टाइस आखिर है क्या, उत्तरी आयनांत परिघटना क्या है? सो सूर्य जो, जब सूर्य के सामने पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध जो है, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, वह टिल्ट होता है, झुका हुआ होता है। साथ ही सूर्य की जो सीधी किरणें हैं वह ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी साढ़े तेईस डिग्री के उत्तरी अक्षांश पर सीधी पड़ रही होती हैं। साढ़े तेईस डिग्री का उत्तरी अक्षांश जिसे हम सामान्यतः कर्क रेखा कहते हैं, जो कि भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कमेंट करके जरूर बताइए कि पश्चिम से पूर्व की तरफ वह आठ राज्य कौन से हैं। साथ ही towards the sun on 21st June, and 21st June is the longest day of the northern hemisphere. Summer solstice is the position of the earth on that day in which, uh, the day longest and night is the shortest. On this day, the rays and the sun fall directly on the Tropic of Cancer यानी साढ़े तेईस डिग्री का उत्तरी अक्षांश। तो कमेंट करके जरूर बताइए कि 2020 के International Yoga Day की जो थीम है वह क्या थी। Thank you, thank you very much.